फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं डॉक्टर NALIN KUMAR SURI आपके साथ चलिए आज चर्चा करते हैं कि आने वाले समय में हम अपनी इम्यूनिटी को किस प्रकार से बेहतर बना सकते हैं। चलिए इसी पे एक छोटी चर्चा मैं आपके साथ करता हूं। देखिए, कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक फैला हुआ है, इसमें से बहुत लोग को Infection हुआ, उनमें से बहुत से व्यक्ति ठीक हो गए और कुछ लोगों की डेथ हो गई। कारण क्या है, जो ठीक हुए वो मेडिसिन से इतना ज़्यादा बेनिफिट्स नहीं मिला फिलहाल, क्योंकि हमारे पास कोई ऐसी मेडिसिन नहीं है, कोई वैक्सीन नहीं है। वो इसलिए ठीक हुए क्योंकि उनके अंदर इम्यूनिटी लेवल बहुत अच्छा था, वो उनमें लड़ने की इस कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट पावर थी और उसकी वजह से वो ठीक हो गए। और किसी किसी को तो पता ही नहीं लगता कि उनके अंदर Infection हुआ और वो कब ख़त्म हो गया। तो देखिए, आम तौर पे किसी किसी को ज़रा एक आध दिन फीवर आता है, नज़ला जुकाम हुआ, खांसी हुई या स्मेल चली गई, टेस्ट चला गया, थोड़ा बॉडी एक पेन हुआ और वो ठीक हो गए। किसी किसी को फिर चेस्ट में Infection जाता है, निमोनिया होता है, फिर और कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं। लेकिन मैक्सिमम लोग जो ठीक हुए उसका कारण क्या था कि उनके अंदर इम्यूनिटी लेवल बहुत अच्छा था। तो अब देखिए, आने वाला समय जो है, देखिए शुरू में तो ये कोविड नाइन्टीन Infection आसानी से कंट्रोल कर सकते थे, अब देखिए ये दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, इसकी, इसका जो दायरा है बहुत बढ़ता जा रहा है। तो केवल वही वो लोग सर्वाइव करेंगे जिनकी इम्यूनिटी अच्छी होगी। देखिए, डार्विन की थ्योरी है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, केवल वही सर्वाइव करते हैं जिन जो बिल्कुल फिट होते हैं। तो अपनी फिटनेस बढ़ाने के लिए हमारे पास कुछ चंद बातें हैं, अगर हम उनका, उसका इस्तेमाल करेंगे, उसका यूज़ करेंगे, उसका ध्यान रखेंगे तो हम अपनी इम्यूनिटी को अच्छी बना के रख सकते हैं। सबसे पहले बात आती है, देखिए अपनी डाइट के ऊपर हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा, क्योंकि ये डाइट है, जो हमारी खुराक है, वही हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करती है। अगर आपकी डाइट अच्छी नहीं होगी, उसमें इतनी इम्यूनिटी लेवल बढ़ाने की क्षमता नहीं होगी, तो मान के चलिए कि आपको फिर Infection बाई चांस अगर हो गया तो आप में प्रतिरोधक क्षमता कम होने की वजह से आपको कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं। तो डाइट को अच्छा करने के लिए देखिए सबसे पहले बात करता हूं मैं फैट की। देखिए, जो अनसैचुरेटेड फैट होते हैं ये हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल नहीं बढ़ाते। जैसे ये अपना ये फिश है, जो नॉन वेजिटेरियन है, फिश है या रोस्टेड चिकन है या एग का इस्तेमाल करते हैं, वो एक अच्छी सोर्स ऑफ प्रोटीन होती है, उसमें फैट की मात्रा कम होती है। एग का येलो पोर्शन नहीं खाना होता, लेकिन आप दूसरे ये जो नॉन वेजिटेरियन है इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन रेड मीट का इस्तेमाल नहीं करना क्योंकि उसमें फैट ज़्यादा होता है, उसमें कोलेस्ट्रॉल लेवल का मात्रा ज़्यादा होती है।
फिर देखिए जितने ड्राई फ्रूट्स होते हैं, जितने नट्स होते हैं, इनमें जिंक की मात्रा बहुत अच्छी होती है। तो इसका इस्तेमाल करने से क्या होगा कि जिंक भी जो है एक, एक प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, आप में शक्ति देता है। तो आप थोड़ा बहुत रोज़ कम से कम 15-20 ग्राम अपना ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल करते रहें, वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। और जो ऑयल इस्तेमाल करने हैं वो ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, सोया ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, कॉर्न कॉर्न ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, सनफ्लावर ये ऑयल आता है इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, या हमारा जो देसी ये सरसों का तेल है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसकी मात्रा भी कम रखनी है। और दूसरा जो दूसरे जो अपने ये ऑयल्स होते हैं, जैसे देसी घी है, मक्खन है, मलाई है, या केक है, पेस्ट्रीज़ हैं जिसमें बहुत क्रीम डाली जाती है, जो क्रीम युक्त दूध हैं, उनका इस्तेमाल आपको कम से कम करना है, क्योंकि देखिए ये शहरों में ज़्यादा फैला हुआ है, अभी गाँव वगैरह में नहीं है। वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं, उनके लिए तो ये ऑयल अच्छे होते हैं, वो उन्हें पचा लेते हैं क्योंकि एक बहुत अच्छी एनर्जी का सोर्स होते हैं। लेकिन एक शहरी आदमी जो है उसे ज़्यादा वर्क नहीं करना पड़ता, वो इतना फिजिकल वर्क नहीं करता, तो क्या होगा अगर वो इसका इस्तेमाल करेगा तो क्या होगा कि आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, ये ट्राइग्लिसराइड्स बढ़ेंगे, ये फिर आपकी नसों में इकट्ठे होते रहेंगे, क्योंकि इतना इंडोर अब रहना पड़ रहा है, ज़्यादा बाहर जाते नहीं हैं, कोई फिजिकल ज़्यादा वर्क होता नहीं है, तो इसकी वजह से फिर वेसल्स का जो ल्यूमन है वो छोटा हो जाएगा, आपकी ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी, तो उसका फिर नुकसान होता है। तो ये ऑयल जो है कम से कम करें, इनका इस्तेमाल छोड़ ही दें तो बहुत ही अच्छा है। लेकिन इसके साथ साथ देखिए कुछ ट्रांस फैट्स होते हैं वो भी बहुत नुकसान देते हैं। जितने प्रोसेस्ड फूड्स आते हैं उसमें प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं, बहुत सारे केक, पेस्ट्रीज, बिस्किट्स या और इस प्रकार के बहुत टिन फूड्स आते हैं, इनका इस्तेमाल भी कम से कम करना है, जिससे कि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल डाउन रहे और सेकेंडली आपका जो ये शुगर लेवल है वो भी मेंटेन रहना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपके शरीर में फाइटिंग फोर्स इस फैट की वजह से कहीं कम ना हो जाए। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। इसके साथ साथ देखिए हमें दालें खूब खाएं, जितनी आप दालें खा सकते हैं, सब में अच्छी मात्रा में प्रोटीन होती है, लेकिन एक दो के मतलब प्रोटीन्स उसमें नहीं होती जो केवल नॉन वेजिटेरियन फूड में होती है, लेकिन तब भी कोशिश करें कि दालों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। इसके साथ साथ जितने फल मिलते हैं जो आपके मार्केट में ईज़िली अवेलेबल हैं उनका इस्तेमाल करें, और जितने ये कलर जो फल आते हैं जब ये आप खाएंगे या इसका जूस घर पे बना के पिएंगे तो ये बहुत फ़ायदा करेंगे। और उसमें आपने इसको छानना नहीं है, फाइबर के साथ उस जूस को पीना है, तो उससे क्या होगा कि आपका पेट भी ठीक रहेगा। और इस जितने ये फ्रूट्स हैं इनमें बहुत अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, ये आपके शरीर में जितने फ्री रेडिकल्स होते हैं इनको कम कर देते हैं और आपको हमेशा शक्तिवान बना के रखेंगे। इसमें विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं जो इम्यूनिटी की लेवल को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं।
साथ ही साथ सब्जियों का इस्तेमाल भी बहुत अच्छा करें, जिससे क्या होगा कि आपके अंदर जब इतने मिनरल्स जाएंगे, विटामिन्स जाएंगे, और कोशिश करें कि कच्चा सब्जी खाया जाए या उसके जूस बना के पिए जाएं और साथ में सलाद ज़रूर खाएं। तो अपनी डाइट के ऊपर इतना अगर आप ध्यान देंगे तो इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, आप में प्रतिरोधक क्षमता बनी रहेगी। साथ ही साथ पानी का सेवन बहुत अच्छा करना है। और ऐसा देखा गया है कि लोग बहुत गर्म गर्म पानी पीने लग गए हैं, बहुत ज़्यादा पानी का सेवन कर रहे हैं गर्म, तो लेकिन आपको इतना ज़्यादा पानी पीने की ज़रूरत नहीं, नहीं तो वो पेट में ऐसा देखा गया है, ऐसे फ़ोन आते हैं कि उनके पेट में दर्द रहने लग गया है। तो आप पानी का सेवन ज़रूर करें, लेकिन वो तीन चार घंटे के बाद करते रहें। बाकी समय में आप लुक वार्म वाटर पीते रहें, ज़्यादा गर्म पानी नहीं पीना। कॉफ़ी चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं वो भी, और जो खाना भी है वो भी हमेशा गरम-गरम खाते रहें। तो इससे क्या होगा कि आपका प्रतिरोधक क्षमता जो है वो अच्छी बनी रहेगी और आपको इससे लड़ने की ताकत बनी रहेगी। आने वाले समय ऐसा लगता है कि एक बार इसे हम अपनी मेडिकल भाषा में हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं कि एक बार ये Infection सबको होने वाला है, धीरे-धीरे कब तक बचेंगे, बड़ा मुश्किल है बचना। तो केवल वही लोग सर्वाइव करेंगे जो बिल्कुल फिट होंगे, जिनमें प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होगी। इसके साथ साथ स्मोकिंग बंद कर दिए जाए, अल्कोहल का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि अल्कोहल भी अपने शरीर में बहुत नुकसान देते हैं। लिवर हमारा एक इतना अच्छा एक ये एंडोक्राइन ग्लैंड है जो हमेशा बहुत सारी जो टॉक्सिन्स होते हैं उसको डिटॉक्सीफाई कर देता है, उसमें इतनी क्षमता होती है, वो हमारे शरीर की रक्षा करने के लिए एक बहुत बढ़िया एंडोक्राइन ग्लैंड है। तो इसलिए अल्कोहल का सेवन भी कम कर दें। साथ साथ आप सात से आठ घंटे तक नींद लें। डेली अगर बाहर जाके एक्सरसाइज नहीं कर सकते, जाना मुश्किल है, तो घर में कम से कम एक डेढ़ घंटा आप घर पे ही एक्सरसाइज करें। मेंटल लेवल आप हमेशा बढ़ा के रखें, टेंशन फ्री रहें, कोई डिप्रेशन में आने की ज़रूरत नहीं है। और मैं शर्तिया कहता हूँ कि वो लोग सब ठीक हो जाएंगे, वो सब लोग इससे लड़ने की ताकत आ जाएगी अगर उनमें कोविड नाइन्टीन Infection हो भी जाए। तो इसलिए अब हमारा ध्येय ये होना चाहिए कि हम अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा के रखें, अपनी प्रतिरोधक क्षमता खूब अच्छी बना के रखेंगे, तो क्या होगा कि ये कोविड नाइन्टीन Infection हमारा कुछ नहीं बिगाड़ेगा और हम सब लोग बहुत अच्छी तरह से इससे जीत सकेंगे। और देखिए, केवल वही लोग सफ़र करेंगे या उनको बहुत ज़्यादा प्रिकॉशन रखनी है जिनको डायबिटीज़ है, वो अपना ग्लूकोज लेवल को डाउन रखें। जो हार्ट के पेशेंट्स हैं वो अपनी दवाई समय से खाते रहें। जो और इस प्रकार से जिनमें भी कोई प्रतिरोधक क्षमता कम है उस पर ध्यान दें, अपनी डाइट का बहुत ज़्यादा ध्यान दें, तो क्या होगा कि हम इस प्रति जो इतनी महाबीमारी है इससे हम बच जाएंगे और एक अच्छी ज़िंदगी फिर जी सकेंगे। इसी के साथ मैं आपसे अलविदा चाहता हूँ। फिर मिलेंगे, किसी और टॉपिक पे चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।